हलो फ्रेंज, स्वागत है आप सबका हमारे साथ फ्रेंज, आज हम आपको बताएंगे अनार के पत्ते सेहत के साथ हमारे चेहरे को भी निखानने में बहुत जादा कारगार है फ्रेंज, ये इतना अच्छा गरेलून उसका है कि आप अगर इसको इसको इस्तामाल करेंगे तो आपका चेहरा भी बहुत जादा खुबसूरत और ग्लोइंग हो जाएगा फ्रेंज, अगर आपके चेहरे पर मुहासे हैं तो मुहासे को ये बहुत ही जल्दी जड़ से खतम कर देते हैं अनार के पत्ते अनार के पत्तों को किस तरह से इस्तामाल करना है हम आपको बताएंगे अनार खाने से होने वाले फायदों के बारे में तो सब ही जानते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि अनार के साथ साथ अनार के पत्ते भी हमारे चेहरे के लिए आपने ओसे सिस्टम को भी ठीक रख सकते हैं जैसे हड्डियों में दर्द होने लगता है तो अबóc Hernandez's और जब आदा रहे जाए उस पानी को आप दो टाइम पी ले तो आपकी हड्डियों में होने वाले दर्द को भी खतम कर देते हैं अनार के पत्तों का पेष्ट बना ले और ग्रीन टी बना कर इसके अनार के पत्तों का एक चम्मच पेष्ट आप अपनी ग्रीन टी में डाल कर पी उससे आपका पेट बहुत ही जल्दी कम हो जाएगा जो स्कीन प्रोब्लम होती है स्कीन को फाइदा पहुचाने में भी बहुत जादा मदद करते हैं अनार के पत्ते अनार के ताजा पत्ते पीस कर उनकी चटनी बना ले और फिर दो चमच चटनी में चारचमच सर्जो का तेल मिलाकर चहरे पर अपने मालिश करने से भी बहुत जादा चहरा हमारा ग्लॉइंग और खुबसूरत हो जाता है अनार के ताजा पत्ते पीस कर हाथ पाओं पर लेप करने से भी जिसे हमारे पेरों के तल्वों में जलन महसूस होती है कहते हैं कि वह बहुत जादा जलन होती है उनकी हाथों की गर्मी नहीं जाती तो अगर पैश्च बना लेब कर लेगे अपने हाथों पर लेब करके आदे गंटी के लिए और फिर बाद में उसको धोले तो देखना आप इसको तीन दिन करेंगी, तीन दिन के बाद आपको चोका देने वाला रिजल्ट मिलेगा देखना आपके हाथ पेरों की जलन जड़ से खतम हो जाएगी और आप खुद कहेंगी कि वा अनार के पत्ते तो अनार से भी ज़्यादा ताकत वर है अनार के ताजे पत्ते 30 गिराम धो कर आधा किलो पानी में उबाल कर आधा पानी रहने पर छान ले इसमें समान मात्रा में थोड़ा सा दूद मिलाकर पीने से शारीरी और मानसी धकान दूर हो जाती है तथा नीद अच्छी आती है पत्तों के उबले हुए पानी से कुली करने से अगर आपके मुँ में च्छाले हो गया है या इन्फेक्शन हो गया है तो वह भी खतम करने में यह कारगार है अगर आप अनार के पत्ते सही तरीके से इस्तमाल करेंगे तो आप इसका कितना को अपनी फ्रेंज फ्रेंडी के साथ शेयर करें और नेक्स वीडियो में फिर आपसे मिलती हूं जब तक के लिए स्वास्तरी मस्तरी और अपना ख्या लखिए